सो हेलो बच्चों, locomotion and movement हम लोग पढ़ रहे थे और लास्ट जो हमारी पहली क्लास थी उस लास्ट क्लास में हमने टाइप ऑफ मसल्स और स्केलेटल मसल्स का एनाटॉमिकल फीचर हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, ठीक है। और हमने डिस्कस किया था कौन-कौन सी टाइप की मसल्स पाई जाती हैं, उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो अगर आपने अभी locomotion and movement का ये पार्ट आप शुरू कर रहे हो और आपने पार्ट वन कंप्लीट नहीं किया है तो मेरा एक रिकमेंडेशन है आपको, पहले जाके इसके पार्ट वन को कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद पार्ट टू पे आइए। तो शुरू करते हैं आज की क्लास को। तो शुरू करने से पहले थोड़ा सा एक रिवीजन हम लोग जो है डिस्कस करते चलें लास्ट क्लास का। क्या रिवीजन है भाई, जरा देखते हैं। हमने बोला था कि स्केलेटल मसल्स में मसल फाइबर्स पाए जाते हैं और जो मसल फाइबर्स होते हैं उन मसल फाइबर्स, ये जो मसल फाइबर्स हैं पैरेलली अरेंज होते हैं और उन मसल फाइबर्स में स्ट्रैशंस, ऐसी लाइनिंग प्रेजेंट होती है जिन लाइनिंग्स को हम क्या कहते हैं, स्ट्रैशंस, ठीक है। ऐसा हमने एनिमल टिश्यू में भी पढ़ा हुआ है जब हम एनिमल टिश्यू पढ़ रहे थे, और लास्ट क्लास में भी हमने यहाँ पर देखा था कि पैरेलल मसल फाइबर्स हमें यहाँ दिख रहे हैं और पैरेलल मसल फाइबर्स में हमें स्ट्रैशंस दिख रही हैं, ऐसी लाइनिंग दिख रही है, ठीक है। इन्हीं स्ट्रैशंस को समझते हुए डिटेल में बढ़ेंगे। स्ट्रक्चर ऑफ मायोफिलामेंट को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं, ठीक है। मायोफिलामेंट से ही हम शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो मायोफिलामेंट के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों कुछ डायग्राम मैं बेसिक से बनाऊंगा, उन डायग्राम को समझिएगा। हमने मान लीजिए मसल फाइबर के एक मायोफिलामेंट को लिया, ठीक है। ये एक मायोफिलामेंट है, किसका ये मायोफिलामेंट है, मसल फाइबर का मायोफिलामेंट, ठीक है। तो यहाँ पर हमें इसमें क्या मिलेंगे, हमें न्यूमरस लाइनिंग्स मिलेंगी और इन लाइनिंग्स को हम कहते हैं स्ट्रैशंस, ठीक है। हमें बहुत सारी लाइनिंग मिलेगी और इस लाइनिंग को हम कहते हैं क्या, स्ट्रैशंस, ठीक है। जब हम इन स्ट्रैशंस को या इस मायोफिलामेंट को जूम करेंगे, बड़ा करके देखेंगे, ठीक है। कितना जूम किया, मान लीजिए हमने इसको थोड़ा सा जूम कर दिया, बड़ा कर दिया, ठीक है। अब ये हमने इसको मायोफिलामेंट को जब बड़ा कर दिया तो जो स्ट्रैशंस हमें दिख रहे थे पतली लाइनिंग के फॉर्म में, अब वो स्ट्रैशंस हमें बड़े ब्रोकन लाइंस के फॉर्म में दिखाई देंगे, ठीक है। वो स्ट्रैशंस हमें कैसे दिखाई देंगे, बड़े ब्रोकन लाइंस के फॉर्म में वो स्ट्रैशंस दिखाई देंगे। याद रखना है, ब्रोकन लाइंस के फॉर्म में वो स्ट्रैशंस दिखाई देते हैं। यानी ये पतली लाइन जूम करने पर एक बैंड के फॉर्म में दिखाई देती है, ठीक है, एक स्ट्रिप के फॉर्म में दिखाई देती है जिसे हम बैंड बोलते हैं।
तो अब जब हमने बोला लास्ट क्लास में, आज भी बोल रहे हैं कि जहाँ स्ट्राशंस प्रेजेंट होते हैं वहाँ की डेंसिटी ज़्यादा मिलती है, और डेंसिटी ज़्यादा मिलती है तो स्ट्राशंस वाला पार्ट हमें डार्क कलर का दिखाई देता है और इसलिए हम इसे डार्क बैंड कहते हैं। ठीक है, डार्क कलर का दिखाई देता है इसलिए हम इसे डार्क बैंड कहते हैं। तो ये भी क्या मिलेगा हमें, डार्क बैंड, डार्क बैंड कहते हैं। अच्छा, दो डार्क बैंड के बीच में, दो डार्क बैंड के बीच में हमें जो लो डेंसिटी वाला पार्ट दिख रहा है उसे हम लाइट बैंड कहते हैं। ठीक है, तो हमें क्या दिख रहा है, अल्टरनेट डार्क बैंड दिख रहा है, फिर लाइट बैंड दिख रहा है, फिर डार्क बैंड दिख रहा, फिर लाइट बैंड दिख रहा, फिर डार्क बैंड दिख रहा, फिर लाइट और फिर डार्क। अल्टरनेट पैटर्न में ये दोनों तरह के बैंड हमें एक मायोफिलामेंट में दिखाई देते हैं। ठीक है, हम इसको देख लें भाई, ये क्या है भाई, मायोफिलामेंट है, मायोफिलामेंट है, मायोफिलामेंट में ये हमें दिखाई दे रहा है। अब जरा और डिटेल में देखिए, थोड़ा सा और डिटेल में जाएंगे तो हम कुछ बातों को समझ पाएंगे। कुछ बातों को क्या समझ पाएंगे कि जो डार्क बैंड है उसे हम ए बैंड भी कहते हैं। ठीक है, ए बैंड क्यों कहा जाता है वो हम यहीं पर मार्क कर लेंगे। ए बैंड कहा जाता है anisotropic band, anisotropic band, anisotropic band होता है इसलिए ए बैंड कहते हैं। दूसरा है लाइट बैंड जो कि आई बैंड कहलाता है, आइसोट्रॉपिक बैंड होता है, आइसोट्रॉपिक बैंड होता है जिसे हम आई बैंड बोलते हैं। तो यानी स्ट्राशंस हमें डार्क बैंड के फॉर्म में दिखते हैं और स्ट्राशंस के बीच में जो लो डेंसिटी वाली स्ट्रिप दिख रही है वो हमें लाइट बैंड या आई बैंड के फॉर्म में दिखती है। तो हमें दो बैंड दिख रहे हैं, एक ए बैंड एनआइसोट्रॉपिक बैंड, दूसरा आई बैंड आइसोट्रॉपिक बैंड। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट लाइन, एक, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान में रखना है। जो लाइट बैंड होता है उसके बीचों बीच, ध्यान से सुनना, जो लाइट बैंड होता है उसके बीचों बीच एक लाइन प्रेजेंट होती है, उसे कहते हैं जेड लाइन। इधर भी प्रेजेंट है, इधर भी प्रेजेंट है, इसको बोलते हैं जेड लाइन। तो लाइट बैंड के सेंटर पर एक लाइन प्रेजेंट, आई, आई बैंड के सेंटर पर, लाइट बैंड यानी आई बैंड, लाइट बैंड के सेंटर पर एक लाइन प्रेजेंट होती है, उस लाइन को हम बोलते हैं जेड लाइन। ठीक है, जेड लाइन याद रखना है। और दो एडजेसेंट जेड लाइन के बीच में जो पार्ट प्रेजेंट होता है, दो एडजेसेंट जेड लाइन के बीच में जो पार्ट प्रेजेंट होता है उस पार्ट को बोलते हैं सार्कोमियर। क्या बोलते हैं? सार्कोमियर। तो एक जेड लाइन से दूसरे जेड लाइन तक का जो स्ट्रक्चर है वो कहलाता है सार्कोमियर। ठीक है, एक जेड लाइन है, दूसरी जेड लाइन है, इनके बीच का जो पार्ट है इस पार्ट को बोलते हैं सार्कोमियर। तो एक मायोफिलामेंट में हर लाइट बैंड के सेंटर पर जेड लाइन होती है और दो अल्टरनेट या बोला जाए दो एडजेसेंट जेड लाइन के बीच का जो पार्ट है उस पार्ट को हम सार्कोमियर कहते हैं। Sarcomere is the structural and functional unit of myofilament. Sarcomere क्या है? It is the structural and functional unit of myofilament. Sarcomere is the structural and functional unit of myofilament. Myofilament की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है जिसे सार्कोमियर कहते हैं, याद रखना। तो जो हम बात करते हैं कि मसल में कॉन्ट्रैक्शन होता है, वो मसल में कॉन्ट्रैक्शन एक्चुअली मसल फाइबर में होता है। मसल फाइबर में पाए जाते हैं मायोफिलामेंट और मायोफिलामेंट में मिलता है सार्कोमियर। तो एक्चुअली वो जो कॉन्ट्रैक्शन है वो सार्कोमियर में पाया जाता है, उसके रिजल्टेंट ये कॉन्ट्रैक्शन हमें पूरे मायोफिलामेंट में, पूरे मसल फाइबर में और पूरी मसल में दिखाई देता है। ठीक है, तो एक्चुअली कॉन्ट्रैक्शन मसल में नहीं होता, कहाँ होता है? सार्कोमियर में होता है। कैसा ये कॉन्ट्रैक्शन होता है और कैसा ये सार्कोमियर पाया जाता है उसको समझने के लिए हम दो एडजेसेंट जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन है, यानी एक सार्कोमियर का जो पोर्शन है, उसको और जूम करके पढ़ेंगे और जूम करके समझेंगे, जिससे हमें सार्कोमियर का स्ट्रक्चर समझ में आएगा। कैसा आएगा अभी तक ये बेसिक पॉइंट्स आपको क्लियर होंगे। ठीक है, इसको नोट कर सकते हैं और नोट करते हुए फिर आगे बढ़ेंगे। नोट करते हुए फिर आगे बढ़ेंगे। कैसे? मैं डायग्राम हाथ से बनाऊंगा, इसको ऐसे ही समझने की कोशिश करना। ये मान लीजिए एक मायोफिलामेंट है, हमने इसको जूम किया, हमें यहाँ पे एक जेड लाइन इधर मिल रही, एक जेड लाइन इधर मिल रही, ये दो जेड लाइन है जो इस सार्कोमियर में प्रेजेंट है। बीचों बीच हमें हाई डेंसिटी वाला रीजन हमने बोला ब्रोकन लाइन प्रेजेंट थी, तो ये वो ब्रोकन लाइन है, हाई डेंसिटी वाला रीजन है। और हाई डेंसिटी वाला रीजन क्यों है? क्योंकि यहाँ पर एक प्रोटीन पाया जा रहा है जिसे हम नाम दे रहे हैं क्या? मायोसिन प्रोटीन। क्या नाम दे रहे हैं? Myosin protein. मायोसिन प्रोटीन नाम दिया, ठीक है, देख सकते हैं। ये जो है मायोसिन प्रोटीन के फिलामेंट होते हैं और उन फिलामेंट का हेड होता है जो बाहर की तरफ निकला हुआ दिखाई देता है। मायोसिन फिलामेंट का हेड जो बाहर की तरफ निकला हुआ दिखाई देता है, ये हेड एक्चुअली जो है फिलामेंट पेयर्ड फॉर्म में पाए जाते हैं, तो जहां हेड भी हमें मिलते हैं तो वो पेयर्ड फॉर्म में मिलते हैं। ऊपर मैंने यहाँ पर पतला सा एक फिलामेंटस प्रोटीन बनाया जो लो डेंसिटी वाला थिन फिलामेंटस प्रोटीन होता है, जिसे एक्टिन प्रोटीन कहते हैं। ये एक्टिन प्रोटीन थोड़ा सा मायोसिन को ओवरलैप करता है, ऐसा नहीं कि एंड टू एंड पाया जाता है, ये मायोसिन को थोड़ा सा ओवरलैप करता है। थिन फिलामेंटस प्रोटीन होते हैं, नाम है एक्टिन प्रोटीन। तो अभी हम दो तरह के प्रोटीन को देख रहे हैं, एक हाई डेंसिटी वाला थिक प्रोटीन है जिसे बोल रहे हैं मायोसिन, एक लो डेंसिटी वाला थिन फिलामेंटस प्रोटीन है जिसे कह रहे हैं एक्टिन। तो ये जो थिन फिलामेंटस प्रोटीन हमें दिख रहा है ये क्या है? एक्टिन प्रोटीन, ठीक है। जो थिन फिलामेंटस प्रोटीन दिख रहा है वो क्या है? एक्टिन। आप डायग्राम में देख सकते हो। हमें यहाँ पर ये जेड लाइन दिख रही है, एक जेड लाइन इधर और एक जेड लाइन इधर। दो जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन है वो हमें दिख रहा है क्या? सार्कोमियर। ठीक ऐसा ही सार्कोमियर इसके ठीक बगल में मिलेगा, ठीक है, ठीक बगल में, और एक इधर भी मिलेगा।
यहां से भी फिलामेंट बाहर की तरफ निकले हुए हमें मिलेंगे, वो भी कैसे फॉर्म में, पेयर्ड फॉर्म में। मायोसिन के जो फिलामेंट है वो बाहर उनका हेड निकला हुआ पाया जाता है, किस फॉर्म में, पेयर्ड फॉर्म में। और इधर भी हमें एक्टिन प्रोटीन मिलेगा, ये भी मायोसिन को ओवरलैप करता हुआ मिलेगा। इधर भी हमें एक्टिन प्रोटीन मिलेगा मायोसिन को ओवरलैप करता हुआ। तो एक सार्कोमियर के ठीक एडजेसेंट दूसरा सार्कोमियर मिलेगा, लेकिन दो जेड लाइन देखो, एक ये जेड लाइन है और एक इधर जेड लाइन, दो जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन है उसे ही हम क्या कह रहे हैं, सार्कोमियर। यानी यहां से यहां तक का जो पोर्शन है इसी पोर्शन को हम क्या करें, एक सार्कोमियर। दूसरा इसके बगल में एक सार्कोमियर है, एक इधर सार्कोमियर। ठीक है, अब हमने कुछ बातें जो लिखनी है, जो ध्यान में रखनी है, उसको नोट करें। मायोसिन के बीचों बीच एक और लाइन पाई जाती है, इसे बोलते हैं एम लाइन। क्या बोलते हैं, एम लाइन। तो जेड लाइन एक्टिन के बीचों बीच यानी लाइट बैंड के बीचों बीच होती है, एम लाइन डार्क बैंड के बीचों बीच होती है। जहां से जहां तक मायोसिन प्रेजेंट होता है उसे हम बोलते हैं डार्क बैंड या ए बैंड। जहां से जहां तक मायोसिन प्रेजेंट होता है उसे बोलते हैं डार्क बैंड या ए बैंड। तो ये भी हमें ए बैंड का पार्ट दिख रहा है, ये भी ए बैंड का पार्ट दिख रहा है। दो ए बैंड के बीच में जो खाली जगह दिखती है उसे हम बोलते हैं आई बैंड। तो एक सार्कोमियर में हमें हाफ आई बैंड इधर मिलेगा और हाफ आई बैंड इधर मिलेगा, हाफ आई बैंड, क्योंकि बीचों बीच से कट कर रहा है। तो देखो यहां पे ध्यान से, ये एक ए बैंड है, half I band left side, half I band right side. तो पूछा जाए कि एक सार्कोमियर में कौन-कौन से बैंड प्रेजेंट होते हैं, तो one complete A band and two half I band. देखो यहां से यहां तक एक सार्कोमियर है, हाफ आई बैंड लेफ्ट की तरफ, हाफ आई बैंड राइट की तरफ, और सेंटर में हमें ए बैंड मिल रहा है। और ये पूरा बनता है एक कंप्लीट सार्कोमियर। अब ध्यान से देखो, ए बैंड में अगर आप दे, देखोगे यहाँ पे ये पोर्शन है जहां पे एक्टिन और मायोसिन दोनों पाया जा रहा है, ये पोर्शन है जहां पे केवल मायोसिन पाया जा रहा है।
तो एन आइसोट्रॉपिक बैंड क्यों कहते हैं? इसीलिए कहते हैं क्योंकि इसके कुछ पोर्शन में दो तरह के प्रोटीन है, कुछ पोर्शन में एक तरह का प्रोटीन है, ठीक है, इसीलिए नाम पड़ता है एन आइसोट्रॉपिक। आई बैंड में देखें तो केवल और केवल एक्टिन प्रेजेंट है, इसलिए ये आइसोट्रॉपिक। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन हमें दिखते हैं ए बैंड में, इसीलिए नाम पड़ा एन आइसोट्रॉपिक। एक ही तरह का सेम टाइप का प्रोटीन दिखता है, सेम टाइप की डेंसिटी पाई जाती है लाइट बैंड में, इसीलिए उसे आइसोट्रॉपिक कहा जाता है। अब जरा एक और बात ध्यान से देखिए, हमें ए बैंड में एक ऐसा पार्ट दिखता है जहां पर केवल मायोसिन प्रेजेंट है। एक ऐसा पार्ट है जहां केवल मायोसिन प्रेजेंट है, एक्टिन प्रेजेंट नहीं है। तो वो पार्ट जहां पर केवल मायोसिन प्रेजेंट होता है उसे बोलते हैं एच जोन, और वो पार्ट जहां पे एक्टिन और मायोसिन दोनों प्रेजेंट होते हैं उसे बोलते हैं सी जोन। क्या बोलते हैं? सी जोन। ठीक है, फिर से डायग्राम को देखेंगे, समझने की कोशिश करें। हमने बोला, क्या बोला भाई, कि एक सार्कोमियर जो है एक जेड लाइन से शुरू होगा, दूसरे जेड लाइन तक प्रेजेंट होगा। ये एक सार्कोमियर हो गया, एक जेड लाइन से शुरू हुआ, दूसरे जेड लाइन पे खत्म। इनके बीचों बीच हमें ए बैंड मिलेगा। ए बैंड में हमें कुछ एक्टिन प्रोटीन भी दिख रहा है, मेजरली इसमें मायोसिन भी दिख रहा है, दोनों तरह के प्रोटीन दिख रहे हैं, इसलिए हम इसे एन आइसोट्रॉपिक बैंड कहते हैं। आई बैंड में हमें केवल एक्टिन प्रोटीन दिखता है, एक ही तरह का प्रोटीन दिखता है, इसलिए इसे आइसोट्रॉपिक बैंड कहते हैं। क्यों पड़ा एन आइसोट्रॉपिक या ए बैंड, आइसोट्रॉपिक या आई बैंड, नाम समझ में आ गया होगा। अब एन आइसोट्रॉपिक बैंड में भी एक वो पोर्शन है जहां पर केवल मायोसिन प्रेजेंट होता है, उसे बोलते हैं एच जोन। एक वो पोर्शन है जहां पर एक्टिन मायोसिन दोनों प्रेजेंट होते हैं, जहां एक्टिन ओवरलैप करता है मायोसिन को, उसे बोलते हैं सी जोन। जो यहां पर मायोसिन के फिलामेंट बाहर निकले हुए दिखाई देते हैं पेयर्ड फॉर्म में, इन्हें बोला जाता है क्रॉस ब्रिजेस। क्या बोला जाता है? क्रॉस ब्रिजेस। तो हमें एक सार्कोमियर का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है। अब होता क्या है बच्चों, मसल कॉन्ट्रैक्ट कैसे करती है, सार्कोमियर कॉन्ट्रैक्ट कैसे करता है, ये समझो। एक मसल कॉन्ट्रैक्ट कैसे करी या सार्कोमियर कॉन्ट्रैक्ट कैसे किया, इस बात को मैं आगे तो बहुत बार बताऊंगा, लेकिन अभी बस बेसिक स्ट्रक्चर को, बेसिक मैकेनिज्म को आप समझिए। दोनों जेड लाइन, दोनों जेड लाइन, एक लेफ्ट वाली और एक राइट वाली, दोनों जेड लाइन एक दूसरे के पास आती हैं। एक्टिन जो है वो स्लाइड करता है किसके ऊपर? मायोसिन के ऊपर।
दोनों एक्टिन मायोसिन के ऊपर स्लाइड करते हैं और पास आने की कोशिश करते हैं। कब? जब मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है, जब सार्कोमियर में कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो लेफ्ट से जो एक्टिन है वो राइट की तरफ जाने की कोशिश करेगा, राइट का जो एक्टिन है वो लेफ्ट की तरफ आने की कोशिश करेगा। दोनों एक्टिन एक दूसरे के पास आने की कोशिश करेंगे, जिससे लेंथ ऑफ सार्कोमियर क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, लेंथ ऑफ मायोफिलामेंट रिड्यूस हो जाएगा, length of muscle fibre reduce हो जाएगा और लेंथ ऑफ मसल रिड्यूस हो जाएगी और मसल क्या हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगी। तो इसको बोलते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी। क्या बोलते हैं? Sliding filament theory. बड़ा मैंने बेसिक बताया, आगे मैं इसके डिटेल मैकेनिज्म बताऊंगा, अभी बस नाम समझो। सार्कोमियर में actin slides over myosin energy लेगा, एनर्जी लेने के बाद ये एक्टिन स्लाइड करेगा किसके ऊपर, मायोसिन के ऊपर, और मायोसिन के ऊपर स्लाइड करेगा तो दोनों एक्टिन एक दूसरे के पास आने लगेंगे, दोनों एक्टिन एक दूसरे के पास आने लगेंगे। कुछ पॉइंट्स मैं बोल रहा हूं, नोट कर लेना ध्यान से, कुछ पॉइंट्स बोल रहा हूं। पहला point, actin slides over myosin and come together, मतलब कम क्लोजर। एक्टिन मायोसिन के ऊपर स्लाइड करते हैं, जितना कॉन्ट्रैक्शन होगा उतने एक्टिन एक दूसरे के पास आ जाएंगे, दोनों एक्टिन फिलामेंट एक दूसरे के पास आ जाएंगे। रिगरस कॉन्ट्रैक्शन में ये एक्टिन एक दूसरे को ओवरलैप कर सकते हैं, लेफ्ट वाला और राइट वाला एक दूसरे को ओवरलैप कर सकते हैं, ये दोनों एक दूसरे को ओवरलैप कर सकेंगे। तो जितना ये दोनों पास आते जाएंगे एच जोन कम होता जाएगा, याद रखना। जितना ये दोनों एक दूसरे के पास आते जाएंगे एच जोन कम होता जाएगा, जितना एक दूसरे के पास आते जाएंगे एच जोन कम होता जाएगा, सी जोन बढ़ता जाएगा, सी जोन बढ़ता जाएगा, एच जोन कम होता जाएगा। देखो यहां से ये एक्टिन पास आ रहा है, एच जोन कम होता जा रहा है, सी जोन की लेंथ बढ़ती जा रही है, ओवरलैप कर गया, ओवरलैप कर गया, दोनों एक्टिन ओवरलैप कर गए, एच जोन गायब हो गया, दोनों एक्टिन ओवरलैप कर गए, एच जोन गायब हो गया। अब हुआ क्या? हुआ देखो कैसे, दोनों जेड लाइन एक दूसरे के पास आएंगी, दोनों जेड लाइन एक दूसरे के पास आएंगी, आई बैंड की लेंथ रिड्यूस होगी, एच जोन की लेंथ रिड्यूस होगी, सी जोन की लेंथ बढ़ेगी, ए बैंड की लेंथ, या बोला जाए ए, ए बैंड की जो लेंथ है वो सेम रहेगी, उसकी डेंसिटी बढ़ जाएगी और ओवरलैप करने की वजह से ए बैंड की विड्थ बढ़ जाएगी। विड्थ मतलब ये विड्थ बढ़ जाएगी। जब मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है तो डोले शोले निकल जाते हैं ना, मसल की विड्थ बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि फाइबर्स की विड्थ बढ़ जाती है। तो जब ये एक्टिन एक दूसरे को ओवरलैप करेंगे तो इस मायोफिलामेंट की विड्थ क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। लेकिन ए बैंड की जो लेंथ है, जो बैंड है, वो फिक्स रहेगा। सो ए बैंड फिक्स रहता है, आई बैंड कम हो जाता है, ये पॉइंट नोट कर लेना। एच जोन रिड्यूस हो जाता है, रिड्यूस होते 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 गायब हो जाता है। सी जोन इंक्रीज हो जाता है। दो जेड लाइन के बीच की दूरी कम हो जाती है, दो एडजेसेंट जेड लाइन के बीच की दूरी कम हो जाती है, दो एडजेसेंट एम लाइन के बीच की दूरी, याद रखना, दो एडजेसेंट एम लाइन के बीच की दूरी भी कम हो जाती है। तो भाई सब कुछ कम हो रहा है, बढ़ क्या रहा है? एच जोन कम हो रहा है, आई बैंड कम हो रहा है, दो जेड लाइन के बीच की दूरी कम हो रही है, दो एम लाइन के बीच की दूरी कम हो रही है, बढ़ क्या रहा है? सी जोन बढ़ रहा है, एच जोन गायब हो रहा है, कम होते होते गायब हो गया। ए बैंड फिक्स है, जितना ज्यादा ओवरलैपिंग होगी उतना ज्यादा प्रोटीन जो है ए बैंड की तरफ मूव करेगा और ए बैंड में डेंसिटी बढ़ती जाएगी, इसकी विड्थ बढ़ जाएगी। ए बैंड का जो विड्थ लेंथ है वो कम, मतलब लेंथ सेम रहेगी, विड्थ बढ़ जाएगी। ठीक है, इसको बोलते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी। याद रखना क्या बोलते हैं, sliding filament theory, proposed by Huxley and Huxley and Hansen, या हक्सले एंड हैंसन बोला जाता है, Huxley and Huxley and Hansen. ठीक है, ये हो गया Huxley and Huxley and Hansen. कौन सी थियरी? Sliding filament theory. मुझे उम्मीद है अब आपको ये फिलामेंट थियरी समझ में आ गई होगी। आगे इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, कमेंट में लिखो भाई। ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट सबको समझ में आ गया है ना, मुझे लग रहा है कमेंट में लिखेंगे समझ में आया नहीं आया, बहुत जरूरी है। देखते हो ना चुप चोरी चोरी वीडियो सब लोग देख लेते हो, कमेंट नहीं करते है ना, कमेंट किया करो भाई, हमारे लिए मोटिवेटिंग होता है। चलो, तो ये बड़ा एक, इसलिए मैं बोल रहा हूं, आज तक मैं कभी मैंने बोला नहीं है, ठीक है, मैं इसलिए बोल रहा हूं कि ये जो प्रोसेस है ये थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत आसानी से समझ में आ जाए तो मान लो आपकी बल्ले बल्ले। तो अभी मैंने उसका एक फेज बताया, स्लाइडिंग ऑफ फिलामेंट बताया, कौन किसके ऊपर स्लाइड करता है, एक्टिन स्लाइड करता है मायोसिन के ऊपर। आगे हम लोग देखेंगे मैकेनिज्म कैसा है, ठीक है, कौन किसके ऊपर स्लाइड करता है ये बताया, आगे मैं बताऊंगा कैसे स्लाइड करता है। कैसे स्लाइड करता है ये समझने के लिए हमें इसके स्ट्रक्चर को डिटेल में समझना पड़ेगा, हमें एक्टिन के स्ट्रक्चर को डिटेल में समझना पड़ेगा, हमें मायोसिन के स्ट्रक्चर को डिटेल में समझना पड़ेगा।
ठीक है, दोनों के स्ट्रक्चर को हमें डिटेल में समझेंगे। अभी तो ये सार्कोमियर के लेवल पर डायग्राम है, ठीक है। तो जो पॉइंट्स मैंने बताया उस पॉइंट्स को याद रख लेना। Actin slides over myosin and thus contraction takes place in sarcomere and this contraction is known as sliding filament theory proposed by Huxley and Hansen. किसने प्रपोज किया था? Huxley and Hansen. आगे देखते हैं, इसी को जो मैंने अभी आपको बताया है यही सब यहाँ पे कहानी के रूप में लिखा हुआ है। पैटर्न जो पॉइंट्स हैं एनसीईआरटी के, एनसीईआरटी के पॉइंट्स के रूप में लिखा हुआ है, ध्यान से देखना क्या कहना चाह रहा है। I by I band contain actin, I band में एक्टिन होता है इसीलिए इसे आइसोट्रॉपिक कहते हैं। ए बैंड में एक्टिन और मायोसिन दोनों होता है इसीलिए इसे एन आइसोट्रॉपिक कहते हैं। बड़ी सिंपल सी बात है, हमें याद है, ठीक है, भूले नहीं हैं हम। I band isotropic, A band anisotropic क्यों कहते हैं? इसीलिए आई बैंड में केवल एक्टिन होता है, ए बैंड में एक्टिन और मायोसिन दोनों होता है। और ये जो मायोफाइब्रिल्स होते हैं, या बोला जाए ये जो एक्टिन और प्रोटीन है, ये किस फॉर्म में अरेंज होते हैं? पैरेलल फॉर्म में अरेंज होते हैं। ये तो हमने पढ़ा ही है। तो जैसे फाइबर्स अरेंज हैं पैरेलल फॉर्म में, उन फाइबर्स के अंदर ये फिलामेंटस प्रोटीन है, ये फिलामेंटस प्रोटीन भी अरेंज है किस फॉर्म में? पैरेलल फॉर्म में। अंडरलाइन कर लेना, ये याद रखना, पैरेलल फॉर्म में ये भी अरेंज होते हैं। क्या? जो एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन है, ठीक है। जहाँ से जहाँ तक मायोसिन पाया जाता है उसे बोलते हैं ए बैंड। जहाँ से जहाँ तक मायोसिन पाया जाता है उसे बोलते हैं ए बैंड। जहाँ पर केवल एक्टिन पाया जाता है उसे बोलते हैं आई बैंड। तो एक सार्कोमियर एक जेड लाइन से दूसरे जेड लाइन तक होती है, तो आधा आई बैंड लेफ्ट साइड, आधा आई बैंड राइट साइड, और बीच में एक मोटा तगड़ा हट्टा कट्टा ए बैंड। ठीक है, उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। डिटेल में जाएँगे, एक एक करके डिटेल में जाएँगे। डिटेल में जाएँगे तो कैसा समझ में आएगा भाई, थोड़ा और देखते हैं क्या क्या बोल रहा है। A band bear a light region in the middle. A band में बीच में एक लाइट रीजन पाया जाता है जहाँ केवल मायोसिन प्रोटीन होता है, उसे बोलते हैं एच बैंड या एच जोन। और वो पार्ट जहाँ पे एक्टिन और मायोसिन दोनों प्रेजेंट होते हैं, या, यहाँ पर ये सेंटर वाला पार्ट है, ये एच जोन, एच बैंड या एच जोन, और वो पार्ट जहां पे एक्टिन मायोसिन दोनों प्रेजेंट होते हैं उसे बोलते हैं सी जोन। हालांकि एनसीईआरटी में सी जोन का जिक्र नहीं किया, लेकिन याद रखने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। हेड के बारे में बात की, टेल के बारे में नहीं बताया। भाई टेल अंडरस्टूड है, एक कॉइन है उसको टॉस किया, हेड के बारे में बताया, टेल के बारे में नहीं बताया। भाई हेड पूरी तरह से बता दिया, टेल अंडरस्टूड है। एच जोन के बारे में पूरी तरह से बता दिया, सी जोन अंडरस्टूड है, ठीक है, ध्यान में रहे एकदम। A thin dark line M line runs at the center of H zone. तो H zone dark band के सेंटर पे और डार्क बैंड के सेंटर पे एक पतली सी लाइन है जिसे हम बोल रहे हैं M लाइन। डार्क बैंड के सेंटर पे एक पतली सी लाइन है जिसे हम बोल रहे हैं M लाइन। आई बैंड के सेंटर पे एक पतली सी लाइन है जिसे बोल रहे हैं जेड लाइन। आई बैंड के बीचों बीच जेड लाइन, ए बैंड के बीचों बीच एम लाइन। ध्यान रखना है, भूले तो ऊपर वाला माफ नहीं करेगा, ठीक है, एकदम भूलना नहीं है, पूछा जाता है। When muscle contract, जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होता है, actin filament on either side partially overlap so, so that H zone disappear. Actin filament दोनों तरफ से स्लाइड करते हैं मायोसिन के ऊपर और एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं। तो जब तक स्लाइड कर रहे हैं इनके बीच का गैप कम हो रहा है, एच जोन कम हो रहा है और ये एक दूसरे को ओवरलैप कर गए, एच जोन गायब हो गया। देखो ये अब एक दूसरे के पास आ रहे हैं, पास आ रहे हैं, पास आ रहे हैं, एच जोन रिड्यूस हो रहा है। अब क्या है, ओवरलैप करने करने वाला है, ओवरलैप करने करने वाला है और ये ओवरलैप कर गया। तो जब तक ये ओवरलैप नहीं किया है एच जोन दिख रहा है, जैसे ही ओवरलैप कर गया H zone disappear, H zone disappear. तो एच जोन की लेंथ कम होगी, सी जोन की लेंथ बढ़ेगी। So I band bisect by a dense dark band line known as Z line. तो आई बैंड के सेंटर पे एक थिक डार्क लाइन पाई जाती है जिसे बोलते हैं Z line. M line thick है, थिन है, जेड लाइन थिक है, ये याद रखना। Region between two adjacent Z line, दो एडजेसेंट, दो जेड लाइन का मतलब एक ननिहाल में एक ददिहाल में, ऐसा नहीं, अगल बगल की दो जेड लाइन, अगल बगल की दो जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन है उसे सार्कोमियर कहते हैं। And sarcomere are the structural and functional unit of, हमने बोला मायोफिलामेंट, क्योंकि मायोफिलामेंट यूनिट है मसल फाइबर का, मसल फाइबर यूनिट है मसल्स का। तो sarcomere are considered as the structural and functional unit of muscles, क्योंकि सारे मसल फाइबर्स का स्ट्रक्चर सार्कोमियर का बना है और सार्कोमियर जो फंक्शन परफॉर्म करता है वही पूरी मसल में फंक्शन परफॉर्म होता है, that is contraction by sliding of filament.
ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन कॉज करता है। कैसे कॉज करता है? बाय स्लाइडिंग ऑफ फिलामेंट। तो हमें समझ तो आ गया कि स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी होगी जिससे कॉन्ट्रैक्शन होगा, लेकिन ये स्लाइडिंग ऑफ फिलामेंट होगी कैसे? Mechanism of sliding of filament क्या है भाई, मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन क्या है, उसको अब हमें समझना है। और उसको समझने के लिए अब हमें एक्टिन को समझना पड़ेगा, अब हमें मायोसिन को समझना पड़ेगा। और जब हम ये एक्टिन और मायोसिन को अच्छे से समझ जाएंगे तब हमें मैकेनिज्म को समझना पड़ेगा। ठीक है, एक्टिन और मायोसिन को अच्छे से समझ जाएंगे तो मैकेनिज्म को समझना पड़ेगा। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं। सबसे पहले एक्टिन। एक्टिन प्रोटीन पे ध्यान दें। ठीक है, एक्टिन प्रोटीन क्या है भाई? ये थिन फिलामेंटस प्रोटीन होता है। मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर दे रहा हूं यहां पे, इतने बड़े डायग्राम की जरूरत है नहीं। इस डायग्राम को बड़ा कर दे रहा हूं, इसकी थोड़ी ज्यादा जरूरत है। चलो भाई, ठीक है, एक्टिन जो कि यहां पे देखो, ये जो पतले वाले प्रोटीन है, ये जो डार्क ब्लू कलर के दिख रहे हैं, ये पतले वाले प्रोटीन है। मायोसिन जुड़ा है, किससे जुड़ा है? क्रॉस ब्रिजेस से जुड़ा है। मायोसिन जुड़ा है कैसे? क्रॉस ब्रिजेस से। तो देखते हैं, तो ये जो एक्टिन प्रोटीन है, ठीक है, ये एक्टिन प्रोटीन दिख रहा है। इस एक्टिन प्रोटीन को अब हम बड़ा करके देखेंगे तो हमें कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। ये एक्टिन प्रोटीन या बोला जाए actin filament, it is made up of actually three types of protein. Each actin filament is made up of three types of protein. एक एक्टिन फिलामेंट तीन अलग-अलग तरह के प्रोटीन से मिलकर बना है। कौन-कौन से तीन अलग-अलग तरह के प्रोटीन हैं? एक है ट्रोपोनिन, दूसरा है ट्रोपोमायोसिन और तीसरा है एफ एक्टिन। ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन और एफ एक्टिन, ये तीन तरह के प्रोटीन हैं। अब ये तीनों तरह के प्रोटीन कैसे पाए जाते हैं, ध्यान से देखो। हमें दो चेन मिलती है, दो चेन मिलती है, इन दोनों चेन्स को बोला जाता है एफ एक्टिन, ठीक है, फिलामेंटस एक्टिन। ये ग्रीन कलर की चेन दिख रही है, इस चेन को बोला जाता है फिलामेंटस एक्टिन। और ये चेन ग्लोबुलर प्रोटीन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? ग्लोबुलर प्रोटीन। ये जो है राउंड राउंड जो बॉल्स दिख रही है ना, ये ग्लोबुलर प्रोटीन है। तो ग्लोबुलर प्रोटीन का पेयर्ड चेन प्रेजेंट होता है जिसे बोलते हैं एफ एक्टिन। याद रखना, ग्लोबुलर प्रोटीन का पेयर्ड चेन प्रेजेंट होता है जिसे बोलते हैं एफ एक्टिन ग्लोबुलर। एक जो राउंड बॉल दिख रही है ग्रीन कलर की, ये क्या है? ग्लोबुलिन प्रोटीन या जी प्रोटीन या जी एक्टिन कहते हैं।
और इसकी पूरी जो चेन दिख रही है उसे एफ एक्टिन कहते हैं। अब इस एफ एक्टिन के ऊपर one pair of tropomyosin filament overlap करता है, वन पेयर, और ये लंबा फिलामेंट है, फिलामेंट है, दो हैं, यहां से एक गया इधर ओवरलैप कर रहा है, तो देखो यहां से एक गया इधर ओवरलैप कर रहा है, यहां से एक गया इधर ओवरलैप कर रहा है। तो दो ट्रोपोमायोसिन फिलामेंटस प्रोटीन है जो इस एफ एक्टिन के ऊपर क्या करते हैं, इसको ओवरलैप करते हैं, स्पाइरली ओवरलैप कर रहे हैं। और एक और थर्ड प्रोटीन पाया जाता है जिसे बोलते हैं ट्रोपोनिन, जो स्कैटर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, बिखरा हुआ पाया जाता है। किसके ऊपर? एक्टिन, एफ एक्टिन और ट्रोपोमायोसिन के ऊपर बिखरा हुआ रहता है, और एफ एक्टिन और ट्रोपोमायोसिन को एक साथ जोड़कर रखता है। कौन जोड़कर रखता है भाई? ट्रोपोमायोसिन। ऐसा जोड़कर रखता है, ध्यान से सुनना, ऐसा जोड़कर रखता है इन दोनों को। कौन जोड़कर रखता है? ट्रोपोनिन। ट्रोपोनिन एफ एक्टिन और ट्रोपोमायोसिन को एक साथ बाइंड करके रखता है कि ट्रोपोमायोसिन जहां पर अटैच है, ट्रोपोमायोसिन जहां पर अटैच है, जिस सरफेस को ये कवर करता है, ट्रोपोमायोसिन एक सरफेस को कवर करेगा। जैसे हम लोग रिंग पहनते हैं, रिंग पहनने से एक मार्क बन जाता है, तो जब भी हम रिंग पहनते हैं तो वो मार्क वाली सरफेस जो है वो कवर हो जाती है। तो ऐसा ही मान लो कि ट्रोपोमायोसिन जब इसको ओवरलैप, स्पाइरली ओवरलैप करेगा तो एक सरफेस इसके नीचे कवर्ड होगी, उस एक खास सरफेस को ये मास्क करेगा। जैसे हम मास्क पहन लें तो हमारा आधा फेस कवर हो जाता है, तो वैसे ही ट्रोपोमायोसिन एक सर्टेन सरफेस को मास्क कर रहा है, उस सरफेस को कहा जाता है myosin binding site, myosin binding site. तो ये याद रखना, tropomyosin mask over myosin binding site on F actin, F actin पे मास्क करता है कौन? ट्रोपोमायोसिन। याद रखना। थियरी देखते हैं जरा क्या कह रही theory. Each actin filament is made up of, each actin filament is made up of two filamentous F actin, और F actin छोटे छोटे पॉलीमर से बने होते हैं जिन्हें जी प्रोटीन या जी एक्टिन या ग्लोबुलर एक्टिन कहते हैं। ये बात समझ में आ गई। Actin filament contain two other protein namely tropomyosin and troponin. Tropomyosin ऐसे ऐसे पेयर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होता है और ओवरलैप करता है स्पाइरली, किसको? एफ एक्टिन को। और ट्रोपोनिन तीन तीन के फॉर्म में, तीन ट्रिपलेट के फॉर्म में, तीन तीन ट्रोपोनिन का ग्रुप, याद रखना तीन है, दो नहीं है, एक नहीं है, तीन है। यहां पे देखो तीन दिख रहा है, ये छोटे छोटे बॉल्स दिख रहे हैं, तीन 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 के फॉर्म में ये स्कैटर्ड होता है एट सर्टेन डिस्टेंस, कुछ कुछ दूरी तक ये स्कैटर्ड होता है। किसके ऊपर स्कैटर्ड होता है?
ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन के ऊपर, और इन दोनों को एक साथ बांध कर रखता है। और ट्रोपोमायोसिन जिस जगह को, जिस सरफेस को कवर करता है उसे बोलते हैं मायोसिन बाइंडिंग साइट, जो अंडर कवर होती है। किसके अंडर कवर होती है? ट्रोपोमायोसिन की। तो जरा देखते हैं। Two filament of tropomyosin run along the grooves of the F actin over double helix. Double helix बना रहे हैं, उसके ऊपर ये रन करता है। ट्रोपोनिन हैज थ्री सब यूनिट, एक नहीं दो नहीं तीन, ठीक है। ट्रोपोनिन में क्या है? वन टू का थ्री, कितने? तीन sub unit. It is located at regular interval on the tropomyosin. ये ट्रोपोमायोसिन पर रेगुलर इंटरवल पर लोकेटेड रहता है, स्कैटर्ड रहता है। In the resting condition, rest condition में, यानी मसल में अभी कोई भी कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा है, मसल पूर्णतः आराम कर रही है, रेस्टिंग कंडीशन में है। रेस्टिंग कंडीशन में क्या हो गया? In resting condition a sub unit of troponin mask the binding site for myosin on actin filament. ये जगह को मास्क करेगा, कवर करेगा, उस जगह को हम क्या कह रहे हैं? मायोसिन बाइंडिंग साइट। क्या कह रहे हैं? मायोसिन बाइंडिंग साइट, जिसकी जरूरत हमें आगे पड़ेगी। आगे मतलब कहां? मैकेनिज्म ऑफ कॉन्ट्रैक्शन में, मैकेनिज्म ऑफ कॉन्ट्रैक्शन में जरूरत पड़ेगी। तो ये हो गया किसके बारे में? एक्टिन के बारे में। अब आते हैं दूसरे प्रोटीन जिसे हम कह रहे हैं मायोसिन, ठीक है। अब आता है दूसरा प्रोटीन जिसे कहते हैं मायोसिन। मायोसिन हाई डेंसिटी वाला थिक प्रोटीन होता है, और मायोसिन जो प्रोटीन होता है तो इस मायोसिन प्रोटीन से फिलामेंट बाहर की तरफ निकले हुए अपीयर होते हैं, दिखाई देते हैं, और ये जो फिलामेंट है ये पेयर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। तो मायोसिन प्रोटीन में भी न्यूमरस फिलामेंट है, ये न्यूमरस फिलामेंट भी पेयर्ड फॉर्म में प्रेजेंट है। यहां डायग्राम एक पेयर ऑफ फिलामेंट का है। तो जो फिलामेंट मायोसिन का फॉर्मेशन करते हैं उसे कहा जाता है मीरोमायोसिन, ठीक है। जो मायोसिन का फिलामेंट करते हैं, मायोसिन फिलामेंट का फॉर्मेशन करते हैं उन्हें कहा जाता है मीरोमायोसिन। और दो मीरोमायोसिन हमेशा पेयर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ जो ये फाइबर हमें दिख रहा है ये क्या है? मीरोमायोसिन। यहाँ देखो मायोसिन में ये क्रॉस ब्रिज जो हम बात कर रहे थे बाहर की तरफ निकले हुए दिखाई देते हैं, इन्हें मायोसिन हेड कहा जाता है। अब ये मीरोमायोसिन है जो मायोसिन का फॉर्मेशन करेंगे, कैसे अरेंज है? पेयर्ड फॉर्म में, समझ रहे होगे किसका जोड़ा, ऐसा लग रहा नाग नागिन का जोड़ा भाई। कुछ उसी तरह से ये भी स्पाइरली एक दूसरे से लिपटे हुए पाए जाते हैं, एक दूसरे से लिपटे हुए पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखना।
तो जब हम देखेंगे तो हर एक मीरोमायोसिन में हमें दो पार्ट दिखेगा, एक उसका हेड पार्ट, एक उसकी टेल पार्ट। और हेड और टेल को जोड़ता हुआ हमें जो है नेक रीजन दिखेगा। तो एक हेड पार्ट है और एक टेल पार्ट है। टेल एक दूसरे से स्पाइरली ओवरलैप करती है, ठीक है, कॉइल्ड पाई जाती है। सो जो हेड पार्ट है उसे बोलते हैं हैवी मीरोमायोसिन, जो टेल पार्ट है उसे बोलते हैं लाइट मीरोमायोसिन। भाई हेड भारी है, हाई डेंसिटी है, तो हेड पार्ट को बोलेंगे हैवी मीरोमायोसिन, जो टेल पार्ट है उसे बोलेंगे लाइट मीरोमायोसिन। हैवी मीरोमायोसिन या H M M, H M M यानी हैवी मीरोमायोसिन, लाइट मीरोमायोसिन यानी L M M, light meromyosin. अब हेड पार्ट में देखेंगे तो हमें दो एक्टिव साइट मिलेंगे। हेड पार्ट में देखेंगे तो दो एक्टिव साइट। एक्टिव साइट क्या होता है भाई? एक्टिव साइट क्या होता है? ऐसा कोई भी पोजीशन जिससे कोई एक मॉलिक्यूल किसी दूसरे मॉलिक्यूल से अटैच हो या रिएक्ट करे। जैसे चाबी, हम कोई भी की देखें, मेरे पास अभी कोई की नहीं है, कोई भी की देखें, की पे एक खास तरह का पैटर्न बना होता है और वो खास तरह के पैटर्न वाली की एक खास तरह के लॉक को ही खोलती है। तो जो पैटर्न बना है की के ऊपर वो क्या है, उसका एक्टिव साइट। जैसे ये पेन है, पेंसिल है, ठीक है, इसका ये कैप है, अब ये इसका चार्जिंग स्लॉट है। तो जैसा चार्जिंग स्लॉट का पैटर्न बना है उसी के अपोजिट पैटर्न इस कैप पे बना है, इसको इसमें अटैच कर दिया, अटैच हो गया तो इन दोनों का एक्टिव साइट एक दूसरे से अटैच हो गया। तो ये क्या हो गया, active site of pen and active site of cap. ऐसा ही की और लॉक में पाया जाता है, खास एक्टिव साइट खास पैटर्न वाला की खास पैटर्न वाले लॉक को खोलेगा, और इसीलिए अलग-अलग लॉक के एक्टिव साइट अलग-अलग होते हैं और उनके कंपैटिबल एक्टिव साइट अलग-अलग कीज में पाए जाते हैं। तो इसी को बोलते हैं एक्टिव साइट। तो एक्टिव साइट यहां पे दो मिलेंगे, एक एक्टिव साइट है एक्टिन बाइंडिंग साइट, जहां ये एक्टिन से बाइंड होगा। दूसरा एक्टिव साइट है एटीपी बाइंडिंग साइट, जिस पर एटीपी बाइंड होगा। तो ऊपर वाला जो सुपीरियर एक्टिव साइट है वो एक्टिन बाइंडिंग साइट है, जो नीचे वाला एक्टिव साइट है वो एटीपी बाइंडिंग साइट है। पोजीशन याद रखना, ऊपर वाला एक्टिन, क्यों एक्टिन ऊपर है, एटीपी नीचे की तरफ जुड़ेगा, एनर्जी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो ये एक बेसिक आइडिया किसका है, ये बेसिक आइडिया किसका है? मायोसिन का। देखते हैं, according to sliding filament theory contraction of muscle takes place by sliding of thin filament over the thick filament. हमें मालूम है थिन फिलामेंट कौन? एक्टिन स्लाइड करता है किसके ऊपर? थिक फिलामेंट कौन? Myosin. Actin slides over myosin, और इसी को बोलते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी। यहां से शुरू होता है बच्चों हमारा मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, तो हमें उम्मीद है एक्टिन आपको समझ में आ गया, एक्टिन का स्ट्रक्चर, मायोसिन का स्ट्रक्चर समझ में आ गया। अब क्या, mechanism of muscle contraction, muscle contract करती है कैसे? स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी से, लेकिन कैसे, हाउ, ये हम लोग देखेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट। ठीक है, तो आज आपको बेसिकली मेरा जो मोटिव था सार्कोमियर का स्ट्रक्चर बताना था, सार्कोमियर के कौन-कौन से पार्ट हैं, उनमें जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तो क्या-क्या चेंजेस आते हैं। फिर उसके बाद मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन पे हम लोग आगे बढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, जहां हम स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी का डिटेल डिस्कस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि मसल कॉन्ट्रैक्ट कैसे करती है। ठीक है, ये समझेंगे कि मसल कॉन्ट्रैक्ट कर, कैसे करती है। तो मुझे उम्मीद है ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हैं तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन को समझने के लिए। तब तक के लिए good bye, take care and thank you.